हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मुबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं यूपी में भाजपा विदायकों की कार गुजारियां जिस तरह सामने आ रही है वो पार्टी के लिए शुब संकेत नहीं मान जा सकती गुंड़ई, दबंगई, मारपीड और अब बिजली बिल ना चुकाने का मामला सामने आया है बिजली का बिल ना चुकाने की वज़ा से गोपा मोव विधायक शाम परकाश की घर की बिजली ही काटी गई हर्दोई में बिजली विभाग उन वक्ताओं के खिलाफ अभियान चला रहा है जिन पर बिजली विभाग का काफी पैसा बकाया है इसके लिए हर्दोई बिजली विभाग ने मेगा डिस्करेक्शन डे के तहत अभियान चलाया बिजली विभाग के करमचारी इस अभियान के तहत गोपमों विधायक श्याम परकाश के घर भी पहुँचे और उनके बिजली विगाय की वज़ा से उनके घर की बिजली काइटी ये अभियान 25 अगस को चलाया गया था जिसमें विधायक जी के घर की बत्ती कुल करती गई पता ये चला है कि हर दोई में कथित तौर पर सबसे इमानदार विधायक कहे जाने वाले श्याम प्रकाश पर बिजली वी भाग का 13 लाग रुपय वक आया है विधायक जी के घर की बिजली कर जाने के बाद इस बात पर चर्चा होने लगी उधर अपने घर की बिजली कर जाने के बाद विधायक जी की भी जमा कराने के बाद ही विधैक जी की विजली जुड़ पाई और उनके घर में छाया अंधेरा उजाले में बदला लेकिन सोचने वाली बात ये है कि कई मौकों पर ग्यान बाटने वाले शाम प्रकाश कब से विजली का बिल नहीं दे रहे थे कि उन पर 13 लाख रुपे का बकाया हो गया फजियात तब होई जब शहर के बड़े बिजली बकायदारों में उनका नाम शामिल होने के बाद बिजली विभाग ने मेगा डिस करेक्शन डे के तहत उनका बिजली करेक्शन काइट दिया अब सवाल ये उठता है कि सत्तरूर पार्टी के विधायक के घर की बिजली कर जाना वो भी बकाय बिल की वज़ा से तो इसका क्या निश्कश निकाला जाए जिस विधायक को जनता के सामने नजीर बनका बेश होना चाहिए उनकी गिंती डिफॉल्टरों में होगी तो फिर आम जनता से क्या उमीद रखें कि वो समय पर बिजली का बिल जमा करा पाएंगे गोपमाव विधायक के घर की बिजली जिस मेगा डिस्करेक्शन डे के दिन कटी है उसकी अंतरगत बिजली भाग ने ऐसे बिजली उपभोकताओं के कनेक्शन काटने का बियान चलाया जिन पर बिजली भाग का दस हजास से ज्यादा का बिल बाकी है हर दोई में जब ऐसे लोगों की सूची बनाए गई तो उस वक्त सभी को हैरानी होई बिजली का 13 लाख रुपए बकाया है बस विभाग ने उनके घर की बिजली भी काट दी तो फिर जैसे तैसे विजली ने 3 लाख रुपए की राशी भर कर अपने घर की बिजली जुणवा कर अपनी लाज बचाई इसे सत्ता रुपदल के विजली की बड़ी घर जिम्मेदारी या पिर सत्ता की हनक के लावा कुछ भी नहीं कहा जा सकता